आज हम शुरू करेंगे nuclear forces से। Nuclear forces are the strong forces of attraction which hold together the nucleons, जिनको हम न्यूट्रॉन और प्रोटॉन भी कहते हैं, in the tiny nucleus of an atom in spite of strong electrostatic force of repulsion between protons. इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात हमने ये देखी कि जैसा हम पढ़ते आ रहे हैं कि पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव को रिपेल करता है, तो दैट मीन्स, uh, नेचुरल सी बात है कि आपका प्रोटॉन प्रोटॉन को रिपेल करेगा, लेकिन न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन प्रोटॉन के नज़दीक होता है और वो उसको रिपेल नहीं कर पाता है। तो दैट मीन्स जो आपकी nuclear forces हैं वो आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से भी ज़्यादा स्ट्रांग होती हैं, ठीक है। रिपल्शन की वजह से उन्हें दूर जाना चाहिए, लेकिन वो नहीं जा पाते क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज ने उनको अट्रैक्ट करके रखा हुआ है अपनी तरफ को, ठीक है। तो इसमें हम एक कर्व है जो मैं आपको इसमें एक्सप्लेन करना चाहूँगा, बाकी तो आप बुक से पढ़ सकते हो। अ, कुछ इसमें जो इसकी प्रॉपर्टीज़ हैं, करैक्टरिस्टिक्स हैं, उसमें एक करैक्टरिस्टिक तो ये है कि आपका जो न्यूक्लियर फोर्स है they are independent of charge. Independent of charge का मतलब ये हुआ कि जो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में फोर्स है, वैसी ही फोर्स आपकी न्यूट्रॉन और न्यूट्रॉन के बीच में भी होगी और प्रोटॉन और प्रोटॉन के बीच में भी होगी। मतलब दो पार्टिकल कैसे हैं, क्या वो न्यूट्रॉन प्रोटॉन है या प्रोटॉन प्रोटॉन है, इससे फर्क नहीं पड़ता है। उनके अंदर जो फोर्सेज ऑफ अट्रैक्शन होगी वो सबके लिए सेम होगी। इसीलिए हम इसको कहते हैं कि जो nuclear forces है वो इंडिपेंडेंट ऑफ चार्ज रहती है। दूसरा हमने देखा कि वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और जो ऑब्जर्व किया गया है वो ये किया गया है कि वो हंड्रेड टाइम स्ट्रॉन्गर होती हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेज से, ठीक है। अब ये कर्व मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगा। इसमें इसमें आप देखते हो कि टेन फर्मी के बाद आपकी जो फोर्सेज हैं वो वीक हो गई हैं और उसके बाद वो स्ट्रांग होती जाएँगी और फिर पॉइंट एट फर्मी के बाद फिर वो दोबारा से वीक हो गई है। इस कर्व को आपने इस तरह से स्टडी करना है कि जो nuclear forces हैं वो बड़ी, अ, शॉर्ट रेंज फोर्सेज होती हैं। शॉर्ट रेंज फोर्सेज का मतलब ये हुआ कि टेन फर्मी के बाद there existence is zero. Ten fermi distance अगर प्रोटॉन, अ, न्यूक्लियॉन के बीच में हो जाए, जो प्रोटॉन न्यूट्रॉन या प्रोटॉन प्रोटॉन भी हो सकता है, तो उसमें आपका टेन फर्मी से ज़्यादा डिस्टेंस हो जाए तो आपकी न्यूक्लियर फोर्स खत्म हो जाती है। जैसे टेन फर्मी से अंदर आपका डिस्टेंस होगा आपकी न्यूक्लियर फोर्स स्ट्रांग हो जाएगी। फिर यहाँ एक डिस्टेंस दिया गया point eight fermi. Point eight fermi पे उन्होंने कहा कि जब आपके प्रोटॉन न्यूक्लियन का आपस में डिस्टेंस पॉइंट एट फर्मी हो जाएगा तो वो फिर रिपल्शन देना शुरू कर देती हैं, ठीक है, वो अट्रैक्शन उनमें खत्म हो जाएगी और रिपल्शन शुरू हो जाएगी। तो ये कुछ एक पॉइंट दिए गए हैं, आपने ध्यान में रखने हैं। Nuclear forces are negligible when distance between nucleon is more than ten fermi. आपकी न्यूक्लियर फोर्स एग्जिस्ट नहीं करती है जब डिस्टेंस टेन फर्मी से ज़्यादा हो जाए।
When nucleon are brought closer, 10 fermi से अंदर अगर लाते हो, nuclear force of attraction develops which goes on increasing rapidly, ठीक है, विद the decreasing distance. जैसे जैसे उनके बीच में डिस्टेंस कम होगा न्यूक्लियर फोर्स बढ़ती जाएगी। हाँ, ये बात ध्यान में रखनी है कि nuclear forces do not obey inverse square law. ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को ओबे नहीं करती है जैसे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स करती हैं। When distance between nucleons becomes less than 0.8 fermi, the nuclear forces become strongly repulsive. फिर वो अट्रैक्टिव नहीं रहती हैं बल्कि वो रिपेल करना शुरू कर देती हैं। तो बोलने वाले युवा की 0.8 फर्मी से अंदर आने लगोगे तो रिपेल करेगी, और जैसे ही 0.8 फर्मी से डिस्टेंस बढ़ाने की कोशिश करोगे तो वो अट्रैक्शन देना शुरू कर देगी। तो एक फिक्स पॉइंट आ जाएगा 0.8 फर्मी, जिससे आगे आपके जो, अ, न्यूक्लियॉन है वो आपस में नहीं जुड़ पाएँगे, ठीक है, उनके बीच में 0.8 फर्मी का लीस्ट डिस्टेंस तो रहेगा ही रहेगा। फिर इसके बाद हमारा टॉपिक आता है रेडियो एक्टिविटी। रेडियो एक्टिविटी एक spontaneous and self disruptive activity है, जिसका मतलब ये हुआ कि हैवियर एलिमेंट है वो डिसइंटीग्रेट शुरू, अ, होना शुरू हो जाते हैं बाय इटसेल्फ, मतलब अपने आप ही, अ, डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाएँगे, जबकि बाहर से आप कोई भी फोर्स उसके ऊपर नहीं लगा रहे हो, ठीक है। तो इस तरह का प्रोसेस जिसमें अपने आप ही रेडियो एक्टिविटी स्टार्ट हो जाए उसको हम स्पॉन्टेनियस कहते हैं, स्पॉन्टेनियस बिहेवियर कहते हैं, जिसमें आपके, अ, radioactive substance by the emission of alpha, beta and gamma particle disintegrate होना शुरू हो जाते हैं, मतलब टूटना शुरू हो जाएँगे, ठीक है। तो, अ, इसमें हमारे पास थ्री टाइप की रेडिएशन रहती है, जैसा कि मैंने आपको नाम बताया, alpha, beta and gamma radiations. वो क्या होती हैं वो हम आगे स्टडी करेंगे, पहले हम इनका नेचर स्टडी करते हैं। नेचर में हमने क्या किया, इनको एक इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर प्लेस किया और एक, अ, रेडियोएक्टिव सब्सटेंस को एक ब्लॉक में रख दिया। फिर जैसे ही उसमें से अल्फा, बीटा, गामा रेडिएशंस निकली तो हमने ऑब्जर्व किया कि जो अल्फा पार्टिकल थे वो आपकी नेगेटिव प्लेट की तरफ को मूव कर रहे थे, और जो बीटा पार्टिकल थे वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ को मूव कर रहे थे, और जो गामा पार्टिकल थे they are undeviated. तो इससे आप ऑब्जर्व कर सकते हो कि नेगेटिव तरफ को कौन सा पार्टिकल अट्रैक्ट होगा, जो आपका पॉजिटिव होगा, तो that means alpha particle आपके पॉजिटिव नेचर के हैं, और बीटा पार्टिकल क्योंकि पॉजिटिव की तरफ को अट्रैक्ट हो रहा है तो that means beta particle का नेचर होगा नेगेटिव, और गामा पार्टिकल किसी भी तरफ डेविएट नहीं हो रहे हैं तो that means gamma particle आपके न्यूट्रल होने चाहिए, ठीक है। इसी तरह मैग्नेटिक फील्ड में भी उनके बिहेवियर को स्टडी किया गया। फिर कुछ एक प्रॉपर्टीज अल्फा रेज, अ, की निकाली गई। अल्फा रेज को ऑब्जर्व किया गया कि an alpha particle carries double the positive charge of proton, ठीक है। जो अल्फा पार्टिकल है उनके ऊपर, अ, प्रोटॉन का डबल चार्ज होगा। तो आपने देखा है अल्फा पार्ट डबल चार्ज वाले कौन होते हैं, हीलियम पार्टिकल होते हैं। तो ये ऑब्जर्व किया गया कि ये हीलियम न्यूक्लियस वाले थे, ठीक है। Mass of the alpha particle is रफली 4 टाइम्स जो कि आपका हीलियम का रहता है, टू एच ई फोर आपने इसका पढ़ा हुआ है एटॉमिक नंबर और मास नंबर। तो that means alpha particle basically हमारे हीलियम पार्टिकल्स थे, ठीक है। The velocity of alpha particle ranges between ये इसकी रेंज दी गई है जो वेलोसिटी ऑफ लाइट से थोड़ी कम है, ठीक है। और दूसरा दिया गया है कि because of large mass the penetrating power of alpha particle is very small. जो आपके हैवियर मासेज होते हैं उनकी पेनिट्रेशन बहुत कम होती है, तो अल्फा पार्टिकल की पेनिट्रेशन पावर कम होगी, ठीक है। फिर उसके बाद इसमें देखा गया है कि the range of alpha particle in air depends upon the radioactive source producing it. कौन सा रेडियोएक्टिव, रेडियोएक्टिव सोर्स इसको प्रोड्यूस कर रहा है उसके ऊपर इसकी रेंज निकाली गई है, ठीक है। अलग-अलग, अ, पार्टिकल की अलग-अलग रहेगी। फिर alpha particle affect photography plate, अगर उनके ऊपर गिराया जाए तो उसको अफेक्ट करते हैं। Alpha particle deflected by electric and magnetic fields, वो आपने अभी देखा है, ठीक है। Alpha particle cause burn on human body, alpha particle आपके, अ, ह्यूमन बॉडी पे बर्न क्रिएट कर सकते हैं, मतलब उनके अगर आपकी बॉडी पे गिरेंगे तो आपको जलन महसूस होगी। फिर बीटा पार्टिकल की बात हुई, अब beta particle, uh, beta particle carries 1.6 into ten minus nineteen coulomb of negative charge. तो आपको पता है ये चार्ज किसके पास होता है, ये होता है आपका इलेक्ट्रॉन के पास, क्योंकि नेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन होगा, पॉजिटिव होता तो हम प्रोटॉन कह सकते थे, तो अभी नेगेटिव है। और मास भी इसका ऑब्जर्व किया गया nine point eight, nine point one into ten star minus thirty one K G, तो ये भी आपका इलेक्ट्रॉन का ही रहता है। तो अल्टीमेटली हम कह सकते हैं कि बीटा पार्टिकल आपके क्या हैं, वो फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। इनकी वेलोसिटी भी लाइट के नज़दीक होती है, तो इसलिए हम इसको फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन कहते हैं। स्मॉल मास है तो पेनिट्रेटिंग पावर आपकी बीटा पार्टिकल की लार्ज होगी, ठीक है। The beta particle ionize the gas, जहाँ से ये पास करते हैं उस, अ, गैस को ये आयनाइज कर देते हैं। But the ionizing power is only one by hundred, ये आपके अल्फा पार्टिकल से वन बाय हंड्रेड टाइम कम होती है। अल्फा पार्टिकल की आयनाइजिंग पावर ज़्यादा है, जिस भी गैस से पास करेंगे उसको अल्फा पार्टिकल जल्दी आयनाइज कर देते हैं। The range of beta particle in air is several metres, ठीक है। और उसके बाद हम बात करते हैं फोटोग्राफी प्लेट की, तो ये भी अफेक्ट करते हैं और they are also deflected by magnetic field and electric field. फिर हम गामा रेज की बात करें, gamma rays are not deflected by electric and magnetic fields, वो हमने ऑब्जर्व किया है, तो that means उनके ऊपर कोई चार्ज नहीं होगा, पॉजिटिव या negative charge. The rest mass of gamma ray photon is zero, gamma ray photon का जो रेस्ट मास है वो फोटोन की तरह ही जीरो रहता है। Gamma ray travel with the speed of light, वो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं, ठीक है। और गामा रे है very large penetrating power, alpha और बीटा के कंपैरिजन में गामा की पेनिट्रेटिंग पावर बहुत ज़्यादा होती है। हाँ, आयनाइजिंग पावर सबसे कम रहेगी, सबसे ज़्यादा हुई अल्फा की, फिर बीटा, और आयनाइजिंग पावर सबसे कम रहेगी गामा रेडिएशन की। Gamma rays affect photographic plate more than beta particles, वो ज़्यादा अफेक्ट करते हैं फोटोग्राफिक प्लेट को, ठीक है। तो इस तरह से इसकी कुछ प्रॉपर्टीज है गामा रेज की, गामा रे फोटोन भी हम इनको कहते हैं। उसका बाद बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा आता है laws of radioactive disintegration.
जिसमें सबसे पहले कहा गया है radioactivity is a spontaneous process which does not depend upon external factors like temperature, pressure etcetera. ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, मतलब अपने आप ही स्टार्ट हो जाता है। ऐसा नहीं है कि आपने टेम्परेचर बढ़ाया या प्रेशर बढ़ाया या उसको घटाने से कोई फ़र्क पड़ता है, तो ये प्रेशर और टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करता है। Radioactive element is in a state of disintegration which depends upon law of chance. ठीक है, वो चांस की बात है कि कब आपका रेडियोएक्टिव डिसइंटीग्रेशन शुरू हो जाए। It means it is impossible to predict with which particular atom of radioactive element will disintegrate in a given interval of time. कौन सा आपका एटम डिसइंटीग्रेट कर जाए ये हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए इसको स्पॉन्टेनियस प्रोसेस कहा गया है। During disintegration of an atom either an alpha particle और बीटा पार्टिकल is emitted. या तो अल्फा पार्टिकल एमिट होगा या बीटा पार्टिकल एमिट होगा, दोनों एक साथ एमिट नहीं होते हैं। Also at a time an atom will not emit more than one alpha particle. ठीक है, और एक टाइम में सिर्फ एक ही अल्फा पार्टिकल एमिट होगा या एक ही बीटा पार्टिकल एमिट होगा। The emission of alpha particle from an atom will change it into a new atom. जब आप अल्फा पार्टिकल को बाहर निकाल दो तो उसका एटॉमिक नंबर दो है, मास नंबर चार है। That means nucleus का जो एटम का जो चार्ज नंबर होगा और मास नंबर होगा वो दो और चार से रिड्यूस कर जाएगा, मतलब एटॉमिक नंबर दो, दो से घट जाएगा और आपका मास नंबर चार टाइम कम हो जाएगा, फोर टाइम्स डिक्रीज कर जाएगा। ठीक है, Emission of beta particle from an atom will change it into a new atom whose charge number is raised by one. जैसे इलेक्ट्रॉन आप देखते हो, electron minus one e raised power zero, मतलब मास नंबर आप उसमें जीरो रहते हो। तो जो बीटा पार्टिकल एमिशन होगा वो जिस न्यूक्लियस से वो बाहर निकल रहा है बीटा पार्टिकल, उसके चार्ज नंबर को एक बढ़ा देगा। ठीक है, और मास नंबर में कोई चेंज नहीं होगा। बीटा पार्टिकल होता है माइनस वन एटॉमिक नंबर और मास नंबर जीरो। ठीक है, तो इसीलिए आपका जो है जो न्यूक्लियस है या एटम है वो आपका क्या होगा, उसका एटॉमिक नंबर बढ़ जाएगा और मास नंबर उसका सेम ही रहेगा। The number of atoms disintegrate per second at any instant is directly proportional to the number of radioactive atoms actually present in the sample at that instant. जो radioactive decay law है वो कहता है कि कितने एटम डिसइंटीग्रेट होंगे वो डिपेंड करता है कि उसमें एटम है कितने टोटल। ठीक है, जितने ज़्यादा एटम किसी आपके पास रहेंगे, रेडियोएक्टिव सब्सटेंस के पास रहेंगे, उतना ही उनके डिसइंटीग्रेट होने का चांस ज़्यादा होगा। तो यही हम यहाँ पे अगर मान लेते हैं कि एन नॉट आपके टोटल नंबर एटम शुरू में थे जब टाइम आपने जीरो लिया, मतलब शुरू में बोलेंगे हम इसको एन नॉट, और एन हुए जब आपका टाइम टी हो गया, मतलब एन रह गए एटम आपके उसमें डिसइंटीग्रेट जो रेडियोएक्टिव सब्सटेंस है, तो एन नॉट इसमें ज़्यादा होगा, एन नॉट एन आपका थोड़ा कम होना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी एटम डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं।
और डी एन हम डी टी टाइम मतलब हम क्या देते हैं कि थोड़ा सा स्मॉल नंबर है एटम का जो डिसइंटीग्रेट हुए हैं जब टाइम है आपके पास डी टी। तो रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन आपने जैसा देखा D N by D T, कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं और टाइम डी टी में वो, वो जो रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन है वो डिपेंड करेगा कि ओरिजिनली उसमें कितने एटम थे। तो according to radioactive decay law rate of disintegration is directly proportional to N. जो D N by D T है वो है रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन कि कितने एटम आपके डिसइंटीग्रेट इंटीग्रेट होंगे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से बाहर आएँगे, वो डिपेंड करेगा कि रेडियो एक्टिव सब्सटेंस में एटम थे कितने। तो यहाँ से R minus D N by D T, और जब भी प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाएँगे तो हमारे पास एक कांस्टेंट आएगा जिसको हम लैम्डा लिखेंगे इसमें N, where lambda is a constant of proportionality and is called the disintegration constant और डीके कांस्टेंट भी हम इसको कहते हैं। यहाँ से नेगेटिव साइन हटा दो तो ये आ जाएगा माइनस लैम्डा डी टी। दोनों तरफ को आप इंटीग्रेशन करेंगे तो आपका जो वन बाय एन है उसकी इंटीग्रेशन होती है log of E, log of N to the base E, और टी की सॉरी इंटीग्रेशन करेंगे तो डी टी की इंटीग्रेशन टी हो जाती है और प्लस सी होता है कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, ये हम अपनी तरफ से लगाते हैं। जब टाइम जीरो था तो आपके पास शुरू में एटम कितने थे, N is equal to N naught. तो यहाँ पे आप क्या करोगे, लॉग एन नॉट भरोगे तो आपका टाइम आ जाएगा जीरो। जब ये वैल्यू दोनों पुट करोगे तो log N naught time zero, तो lambda into zero plus C, तो सी की वैल्यू आ गई लॉग ई एन not. अब ये जो सी की वैल्यू यहाँ आई है वो आप इस इक्वेशन में पुट कर दो, तो log E N is equal to minus lambda T plus ये वैल्यू आपने लिख देनी है log of E N naught. तो ये हमने लिख दिया यहाँ पे। लॉग वाले टर्म्स को एक तरफ कर देंगे, log of E N raise to to the base E minus log N naught to the base E is equal to minus lambda T हो जाएगा। माइनस में हम लॉग कॉमन ले लेते हैं तो ये आपके डिवाइड हो जाते हैं, एन बाय एन not हो जाएगा, जिसमें माइनस है वो डिवाइड में चला जाएगा, माइनस लैम्डा टी। अब लॉग जब भी आप हटाते हो मैथ्स में तो हम क्या करते हैं, एक्सपोनेंशियल ले लेते हैं। तो यहाँ पे जब भी लॉग हटाओगे तो N by N naught is is equal to E raised और माइनस लैम्डा टी, तो ये आपके पास आ जाएगा equation N is equal to N naught E raised और minus lambda T. Radioactive decay is in exponential form, तो ये आपकी जो रेडियोएक्टिव डीके फॉर्म है इसको हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं और इक्वेशन को हम radioactive decay law भी कह देते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या ऑब्जर्व किया कि जब आपके पास बहुत ज़्यादा रेडियोएक्टिव एटम थे, शुरू में एटम ज़्यादा थे, तो आपके पास जो है डीके एकदम फास्ट हो रहा था, लेकिन जैसे जैसे एटम डिक्रीज करते जाएँगे आपका डीके भी स्लो होता जाएगा। ठीक है, तो this is called radioactive decay law. तो ये आपने यहाँ तक कर लेना है।